नमस्कार, दोस्तों मैं नभीन स्वागत करता हूँ आप सभी का NBT Life में दोस्तों, आज 11 जुलाई है, मंगलवार का दिन है और आज की दिन चंद्रमा मेश राशी में संचार करेंगे मेश राशी, आज की दिन आपको संचित धन को खर्च करने से बचना होगा किसी भी तरहें का निवेश अनुभवी लोगों की सलाहा के बिना आपको नहीं करना चाहिए विदेशों से जुड़ा कारोबार करने वालों को आज की दिन मुनाफ़ा हो सकता है पारिवारिक जीवन में आपको आज के दिन सामान्य फाल मिलेंगे विशब राशीद, आज धनलाप के अच्छे योग बन रहे हैं कोई कीमती वस्तु घर की सा सज्जा के लिए आप खरीच सकते हैं भाई बहनों के सहीओग से आपका काम बनेगा बिगड़ते काम भी आज के दिन बन सकते है करियर के लिहास से आज के दिन आपके लिए काफी अच्छा रहेगा पिता का सहीओग आपको प्राप्त होगा खेल कूद, मनोरण जन में रुची बढ़ेगी राजनीत के छेतर में कारे करने वालों को आज के दिन सफलता मिल सकती है आपके फॉलोवर्स आज के दिन बढ़ सकते है करक राशीब आज के दिन कारे छेतर में वरिष्ट जनों से सहीओग मनाई रखने से फाइदे में रहेंगे यातरा की planning कर सकते हैं सुक सादलों की प्राप्टि आजके दिन आपको हो सकती है ससुराल पक्ष के लोगों से आपका समपर्क होगा उनसे अच्छी बाते भी आप कर सकते हैं सिंग राशी बेव делать की चिंताएं आपको मानसिक रूप से परिशान कर सकती है मुनाता पिता से बात करके कई समस्याओं का समाधान आपको मिल सकता है आज के दिन काम के सिल्थले में यात्रा आपको करनी पड़ सकती है और इस यात्रा से आपको लाब होने की भी योग है आपके लिए जीवन साती आपकी पसंद का पकवान आज के दिन बना सकता है विवाह योग्य जातकों के विवाह की बाद घर पर चल सकती है साज़धारी में कारोबार करते हैं तो आपको लाब होगा आज के दिन आपके स्वास्ते में भी अच्छे बल्लाव देखने को मिल सकते हैं तुलाराशी आज के दिन आपको ऐसे लोगों से बच्चकर रहना चाहिए जो नकारातमक बाते करते हैं खान पान का भी आपको विशेश ख्याल रखना होगा सामाजिक इस्तर पर शब्दों का इस्तिमाल सोच समझ कर करेंगी तो आपकी ख्याती आज के दिन बढ़ सकती है विशिक राशी विशिक राशी के लोगों की लव लाइफ में नयापन आज के दिन देखने को मिल सकता है विध्यार्थियों को शिक्षा के छेतर में अच्छे परिणाम मिलेंगे नौकरी की तलाश में थे तो आज आपको रोजगार मिल सकता है जिससे आपका दिन काफी सुकद हो सकता है धनुराशी आज के दिन धनुराशी के कुछ जातक वाहन खरीदने का विचार बना सकते हैं माता के साथ अच्छा समय बिताने का आपको मौका मिलेगा आज के दिन आपको ठंडी तासीर के भोज़ा फ़लार्थ खाने से बचना चाहिए नहीं तो आपकी सेहत आज के दिन खराब हो सकती है मकर राशीद कारशेतर में आपकी सक्रियता सहकर्मियों को चकित कर सकती है आज तिक पक्ष को मजबूत करने के लिए कहीं निवेश करने की आप सोच सकते हैं किसी पुराने दोस्त से सफर के दौरान आज के दिन मुलाकात होने की संभावना है कुम राशीद आज के दिन कुटुम्बी जनों से मुलाकात हो सकती है धनसे जुड़े मामलों में सफलता आपको मिलेगी अपनी बातों से लब पार्टनर का दिल आप जीत सकते हैं घर से दूर हैं तो आज घर के लोगों से सोचल मीडिया के जरिये घंटों बातने कर सकते हैं मिन राशीद धर्म आध्यात्म में आपकी रुची आज के दिन बढ़ सकती है शारिर क्रूप से खुद को आप फिट पाएंगे शाम का वक्त जीवन साती के साथ कहीं घुमने जाने का प्लाना बना सकते हैं सामाजिक कारियों में सहभागिता हो सकती है बच्चों की शिक्षा पर भी आप आज ध्यान देंगे और उनके साथ अच्छा वक्त भी आप बिता सकते हैं तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी ऐसी ही रोचक जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और देखते रहें नमस्कार